दोस्तों, अगर आपके पास भी कुछ इस टाइप का कैनन का प्रिंटर है, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास है कैनन का इंक टैंक प्रिंटर और ये जो मॉडल है जी टू ज़ीरो वन ज़ीरो है। हो सकता है कि आपके पास टू ज़ीरो वन ज़ीरो ना हो, कोई दूसरा मॉडल हो, पर कुछ इस टाइप का दिखने वाला अगर आपके पास इंक टैंक प्रिंटर है और उसमें अगर प्रिंटिंग में प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो में बने रहना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बेसिकली होता क्या है ये प्रिंटर में बहुत बार कि आपके इंक टैंक में इंक रहता है, जैसे कि आप देख सकते हो इधर ब्लैक वाला है और इसके अंदर में इंक है, और इधर जैसे कि आप देख सकते हो कलर वाला है, कलर वाले में भी आधे से ज़्यादा इंक भरा हुआ है, पर इंक होने के बावजूद भी कितने बार जो है हम लोग का प्रिंटिंग नहीं होता है। मतलब कि हो सकता है कि आपका एकदम हल्का हल्का पेपर पे प्रिंट आ रहा हो या एकदम ही प्रिंट ना आ रहा हो, ठीक है। इंक होने के बावजूद भी ऐसा प्रॉब्लम देता है, जैसे लगता है कि आपके इंक टैंक का इंक खाली हो गया, पर इंक होता है उसमें, ठीक है, फिर भी आपका प्रिंटिंग नहीं हो रहा है। या हो सकता है कि आपने अभी अभी जो कि है इंक रिफिल किया है इंक प्रिंटर में, ठीक है, इंक रिफिल करने के बाद भी आपका प्रिंटिंग नहीं हो रहा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है आपके कैनन के प्रिंटर में, तो इस वीडियो में बने रहना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड एंड टेन परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो होता क्या है, इस टाइप का प्रॉब्लम अगर आपके प्रिंटर में आ जाता है तो आप सीधा लेके टेक्नीशियन के पास चले जाते हो प्रिंटर को, और टेक्नीशियन का तो आप चार्ज जानते ही हो, इतना ज़्यादा पैसा ले लेते हैं, ठीक तो हो जाता है पर चार्ज आपका बहुत ज़्यादा लग जाता है, ठीक है। तो अब जो कि है आपको टेक्नीशियन के पास जाने का जरूरत नहीं है अगर आप ये वीडियो देख रहे हो। अगर आप ये वीडियो को अच्छे से पूरे पूरे तरीके से देखते हो, ठीक है, तो आप जो कि है घर पे ही बहुत आसानी से इस प्रॉब्लम को ठीक कर पाओगे जब भी आपका प्रिंटर ऐसा प्रॉब्लम देता है। ऐसा प्रॉब्लम बेसिकली तब होता है जब आप जो कि है इंक डालते हो प्रिंटर में, ठीक है। आपका मान लीजिए प्रिंटर का इंक खाली हो गया, आप मार्केट जाते हो, इंक खरीद के लाते हो और इंक रिफिल करते हो। इंक रिफिल करने के बाद आप देखते हो कि आपने इंक रिफिल तो कर दिया, फिर भी आपका जो प्रिंटिंग है वो हो ही नहीं रहा है। फिर आप भाई परेशान हो जाते हो कि प्रिंटर में क्या हो गया, ठीक है। तो आपको कोई डरने की बात नहीं है, आपका जो प्रिंटर का प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन मैं अभी आपको करके दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको प्रिंटर को कोई खोला खाली नहीं करना है, ठीक है। कुछ बटन्स का खेल है, आप कुछ बटन्स क्लिक करोगे और आपका प्रिंटर जो कि है दो तीन मिनट पाँच मिनट के अंदर में ठीक हो जाएगा एकदम अच्छे से। तो चलिए प्रैक्टिकली सीखते हैं कि कैसे करके इसको जो कि ठीक करना है। दोस्तों तो सबसे पहले ये समझते हैं कि हमारे कैनन के प्रिंटर में ऐसा प्रॉब्लम होता क्यों है, फिर इसके बाद हम इसका सॉल्यूशन भी देखेंगे। तो देखिए ये हमारा कैनन का प्रिंटर है और इसमें आप इधर देख सकते हो इंक टैंक में आपको इंक भी दिख रहा होगा इधर तीनों कलर का, और इधर जो है ब्लैक वाला टैंक है, ब्लैक वाले टैंक में भी आपको दिख रहा होगा इंक है, ठीक है। मतलब कि चारों टैंक में इंक भरा हुआ है, फिर भी हमारा जो इंक है वो हमारे प्रिंटर में नहीं आता है। मतलब हम लोग का जो प्रिंटिंग है वो एकदम लाइट हो रहा है, पूरा एकदम हल्का प्रिंटिंग हो रहा है, या एकदम ही प्रिंट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा प्रॉब्लम होने का मेन कारण होता है यहाँ पे। अगर मैं इसको खोलूँ, यहाँ से खुलता है, आपको पता होगा अगर आपके पास ये प्रिंटर है तो, ठीक है, ये यहाँ से खुलता है तो इसको हम खोल देते हैं, इसको मैं अटका दिया यहाँ पे, तो ये हमारा ये खुल जाता है। इसको खुलने के बाद आप देखोगे यहाँ पे जो कि है आपको ये पाइप्स देखने को मिलता है, जो कि आपका इंक टैंक से लेके कार्ट्रिज तक कनेक्ट रहता है, ठीक है। ये तो ये हमारा इंक टैंक हो जाता है, ये दोनों, ये ब्लैक वाला है, ये कलर वाला है, और इधर पाइप्स रहता है, और ये पाइप जो कि है इंक टैंक से लेके कार्ट्रिज तक कनेक्ट रहता है। कार्ट्रिज बेसिकली हम लोग का पेपर पे प्रिंट करता है कुछ भी चीज को, ठीक है।
तो अगर इंक टैंक से कार्ट्रिज तक अगर आपका इंक नहीं पहुंचेगा तो प्रिंटिंग आखिर होगा कैसे? तो यही होता है। आप खोल के देखना, अगर आपका प्रिंटिंग नहीं हो रहा है इंक टैंक में इंक होने के बाद भी, तो आपका मेन रीजन होगा यहाँ पे ये जो पाइप रहता है, पाइप के अंदर आपका इंक नहीं जा रहा होगा, ठीक है। इधर जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पाइप्स में जो कि इंक दिख रहा होगा आपको, अलग अलग कलर, चार पाइप है क्योंकि चार कलर का इंक जाता है, इधर तीन और एक चार, ठीक है। तो चार कलर का पाइप है, चार इंक जाता है। तो ये जो कि है खाली हो गया होगा, इधर में जो कि इंक नहीं जा रहा होगा, इसी वजह से जो कि है प्रिंटिंग नहीं हो रहा है। तो ये होता क्यों है कि आपके टैंक में जो कि है एयर घुस जाता है, ठीक है। ये जो कि है हम लोग जब इंक रिप्लेस करते हैं या कितने बार हम लोग ऐसे भी खोला खाली भी करते हैं इधर से, तो ये उठाने के समय जो कि है हम लोग के पाइप के अंदर एयर आ जाता है। एयर आने से क्या होता है कि ये जो फ्लो होता है इंक का वो रुक जाता है। तो इसको आपको चालू करना है। अब आप इसको चालू कैसे करोगे, तो आपको सिंपली क्या करना है, इसको सबसे पहले ऐसे गिरा देना है। अब उसके बाद जो की है इधर आप देखो प्रिंटर में इधर आपको बटन्स वगैरह देखने को मिलता है। तो इधर में सबसे पहले अगर आपका प्रिंटर चालू है तो सबसे पहले आप अपना प्रिंटर ऑफ कर दो, ठीक है। ऑफ करके थोड़ा देर वेट करो और उसके बाद फिर से इसको ऑन कर दो। तो यहाँ पे जो कि मैं ऑन कर दिया, तो हमारा प्रिंटर चालू हो रहा है। थोड़ा सा वेट करना है जब तक इधर वन लिखा हुआ नहीं आ जाता है। तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं जब तक वन लिखा हुआ नहीं आता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमने थोड़ी देर वेट किया और यहाँ पे हमारा वन लिखा हुआ आ गया, ठीक है। मतलब प्रिंटर पूरा अच्छे तरीके से चालू हो गया है। अब हम लोग को क्या करना है, ऊपर जो ये सेटिंग वाला बटन दिखता है हम लोग को एक बार इसको क्लिक करना है। तो आप स्क्रीन पे देखोगे कि यहाँ पे सेटिंग का साइन आ जाएगा। मैं आपको अच्छे से दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो जैसे कि आप देखो वन के ऊपर में जो कि सेटिंग बना हुआ आ गया, ठीक है। अब ये सेटिंग का साइन आ जाने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, उसके बाद आपको ये प्लस वाले बटन को टेन टाइम्स क्लिक करना है। One two three four five six seven eight nine ten, ठीक है। मतलब कि आपके स्क्रीन पे इधर टेन लिखा हुआ आ जाना चाहिए, ठीक है। तो आपको बेसिकली टेन टाइम्स नहीं नाइन टाइम्स क्लिक करना है। नाइन टाइम्स आप क्लिक करोगे तो आपकी स्क्रीन में इधर टेन लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। इधर ऊपर सेटिंग का साइन पहले कर लेना है ये बटन दबा के, उसके बाद आपको प्लस वाला को नौ बार दबाना है तो इधर टेन लिखा हुआ आ जाएगा, इधर दस लिखा गया। अब उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको इधर नीचे में जो कलर वाला बटन दिखता है इसको एक बार क्लिक करना है खाली। एक बार हमने क्लिक किया, अभी प्रिंटर के अंदर जो कि कुछ आवाज़ वगैरह आने लग जाएगा, घी घू घी घू करेगा, तो इसको ऐसे ही करने देना है। तो जैसे कि आप सुन सकते हो, तो जैसे कि आपने सुना प्रिंटर में से कुछ आवाज़ आ रहा है और स्क्रीन पे जो कि है कुछ ऐसा गोल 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 घूम रहा है, तो इसको चलने देना है। ये हो सकता है आपका पाँच मिनट भी चले या दस मिनट भी चले, ठीक है। तो आपको चलने देना है, कोई घबराने वाली बात नहीं, अगर थोड़ा टाइम ले रहा है प्रिंटर तो, ठीक है। जब एक बार पूरा चल के खत्म होता है उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो लगभग हमारा जो प्रिंटर है वो दस मिनट तक ऐसे घी घू घी घू करता रहा, ऐसे साउंड करता रहा और इधर जो कि है गोल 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 आ रहा था। और फाइनली बहुत देर वेट करने के बाद हमारा जो वो सब है प्रोसेसिंग हो गया और उसके बाद इधर जो कि वन लिखा हुआ आ गया। एक बार जब आपका इधर वन लिखा हुआ आ जाता है स्क्रीन पे, इसका मतलब आपका जो सिस्टम है सब कंप्लीट हो चुका है प्रिंटर का और आपका प्रिंटर भी अब सही हो चुका है।
अब आप सिंपली क्या करो, अपने प्रिंटर में आप कुछ भी प्रिंट करके देखो, बहुत ही अच्छे से प्रिंट होके आएगा, ठीक है। तो इतना से वीडियो था। आई होप आपको ये वीडियो देख के समझ में आया होगा कि प्रिंटर को आपका कैसे ठीक करना अगर आपके कैनन के प्रिंटर में इंक का प्रॉब्लम आता है तो, ठीक है। अगर आप ये मेरे बताए हुए स्टेप्स को अप्लाई करते हो तो आपका प्रिंटर जो कि है हंड्रेड एंड टेन परसेंट ठीक हो जाएगा, अगर आपके प्रिंटर में इंक का प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो इस वीडियो में एक लाइक करके जरूर जाना, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।